हेले वरनुंट मैं हुश्र रस्मार सरमार और फिर से वदौस आथ करता हूं आपका अपने चैनल पर भारतिय जीवण भीमा निगम की पॉलसी बाई करने के बाद सबसे ज़्यादा महतपून है उस पॉलसी का समय समय पर प्रीमישंश जमा करना ताकि policy धारक को policy के साथ में मिलने वाली सभी सुविधाओं का पूरा लाब मिल सके और जितना ज्यादा महत्पून policy का premium जमा करना है उतना ही ज्यादा महत्पून है premium जमा करने के बाद अपने policy की premium receipt को चेक करना ताकि ये पता लग सके कि policy धारक का policy के अंदर सही नाम है या नहीं policy के अंदर कितना premium जमा हुआ है कितना उस पर tax लगा है और उसके अंदर उनके घर का पता सही है या नहीं तो ये जानते हैं कि अपने mobile phone से अपनी LIC की policy की premium receipt डाउनलोड करने के बाद चेक कैसे करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने mobile phone में Google Play Store से LIC Digital App इंस्टॉल करें application successfully install हो जाने के बाद open पर click करकर इसे अपने mobile phone में open कर लें अब यदि आप भारतिय जीवन वीमा निगम के new customer हैं और आप पहली बार अपने mobile phone में इस application को open कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको इस application में अपना registration करना होगा registration करने के लिए आप सबसे नीचे यहाँ new user पर click करें और इस registration form को भरने के बाद नीचे इस proceed के option पर click करकर इसमें अपना registration कर लें LIC digital app में registration कैसे करते हैं इस पर हमने already वीडियो बनाया हुआ है आप हमारा ये वाला वीडियो जाकर देख सकते हैं हमारे इस वीडियो का link आपको इस वीडियो के नीचे description में मिल जाएगा और ये वीडियो आपको उपर i button पर भी मिल जाएगा LIC digital app में successfully registration कर लेने के बाद आपको इस app में login करना होगा login करने के लिए उपर आप यह login के option पर click करें अब आपके पास यहाँ इस app को login करने के लिए तीन option है यानि कि आप तीन तरीकों से इस application को login कर सकते हैं पहला है कि आप user ID पर click करकर अपना यहाँ user ID और password एंटर करने के बाद login कर लें दूसरा option है आपके पास कि आप यहाँ पर अपना four digit का MPIN बनाकर MPIN के द्वारा login कर लें और तीसरा option है आपके पास यहाँ इस app को OTP के द्वारा login करने का यानि कि आप इस OTP के option पर click करें यहा enter OTP वाले option में type करने के बाद नीचे submit पर जैसे ही आप click करेंगे तो आप LIC digital app में successfully login हो जाएंगे अब आप देख सकते हैं कि new update के बाद LIC digital app का पूरा interface बदल चुका है यहाँ first number पर my policies में आपको आपकी सारी policies देखने को मिल जाएंगी और बाकी सारी services आपको नीचे बाद इस पर click करें अब आप जिस साल की अपने LIC की policy की receive download करना चाते हैं उस साल को select करने के लिए आपृषल option पर click करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर चार option आ जाएंगे renewal premium revival advance premium payment loan repayment और loan interest payment कि आप इन में से सबसे उपर वाला renewal premium revival के option को select करें इसके पाद यहाँ पर आपके जितनी भी policy प्रही है उन में से आप जिस भी policy की receipt डाउनलोड करना चाहते हैं उसके सामने सिलेक्ट करें और नीचे जैसे ही आप इस डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपकी पॉलसी की रिसीफ डाउनलोड होकर आपके मुवाइल फॉन में इस तरह से ओपन हो जाएगी अब यहां से आप अपनी रिसीफ को चेक किया है वो देख सकते हैं इसके नीचे लिखा है पॉलसी धारक का यानि कि आपका नाम और इसके नीचे आप इस बॉक्स में सबसे पहले नंबर पर देख सकते हैं अपना नाम पॉलसी नंबर के साथ में साथ में टर्म और प्लान नंबर देखने को मिल जाएगा और थर्ड नंबर पर आपको देखने को मिल जाएगा कि आपकी policy के premium के साथ में कितना GST, charges बगारा लगा कर आपकी policy का total कितना premium जमा किया गया है और seven number पर आप अपनी branch का code देख सकते हैं थोड़ा सा नीचे देखेंगे तो यहां पर आपने अपनी इस policy का जितना total premium जमा किया है वह आपको अंग्रेजी में भी लिखावा देखने को मिल जाएगा इसके नीचे आप policy धारक का नाम उनके घर के पते के साथ में यानि कि आप अपना नाम अपने घर के पते के साथ में देख सकते हैं इसके नीचे आप अपना यसी अफ इंडिया के अंदर रेश्टर मॉवाइल नंबर और रेश्टर इमेल अड्रेस भी देख सकते हैं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह रिशिप्ट electronically generated है इसमें signature की अविश्यक्ता नहीं है तो इस तर description में मिल जाएगा और यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like, share और चैनल को subscribe करकर notification को all पर select करें यदि आपने चैनल पहले ही subscribe किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत धन्यबाद फिर मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बहतिन जानकारी के साथ next वीडियो में तब तक क क्यार जैहिन